पेश है हरियाणा की बड़ी खबरें। भारतीय सेना में अहीर रेजिमेंट की मांग को लेकर लंबे समय से आंदोलन कर रहे लोगों ने शुक्रवार को रेवाड़ी में बाइक रैली निकाली। रैली में सैकड़ों लोग शामिल रहे और ज्ञापन देने के लिए जिला सचिवालय तक पहुंचे। प्रदर्शनकारियों को सचिवालय के भीतर जाने से रोकने के लिए पुलिस ने गेट बंद कर दिया। काफी गहमा-गहमी के बाद प्रदर्शनकारियों ने गेट को खोला, जिसके बाद डीसी अशोक कुमार गर्ग को ज्ञापन सौंपा। अंबाला में सर्वे कर्मचारी संघ ने शुक्रवार को राष्ट्रीय मांग दिवस मनाया। कर्मचारियों ने सरकार की नीतियों के खिलाफ नारेबाजी की। लंबित पड़ी मांगों के संबंध में डीसी विक्रम सिंह को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा। कर्मचारियों ने निजीकरण का विरोध करते हुए कहा कि सरकार निजीकरण कर युवाओं को बेरोजगारी की दलदल में धकेल रही है। जींद के गांव Brahminwas में Shani Mandir के पास स्कूल बस व Haryana Roadways की बस की टक्कर हो गई। हादसे में 12 छात्रों को चोटें आई। आसपास के लोगों ने घायल बच्चों को जुलाना अस्पताल पहुंचाया। डॉक्टरों ने 3 छात्रों की गंभीर हालत को देखते हुए PGI Rohtak रेफर कर दिया। जुलाना पुलिस मामले की जांच कर रही है। कांग्रेस प्रवक्ता विकास चौधरी हत्याकांड में फरीदाबाद पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। इस हत्याकांड में फरार चल रहे मुख्य शूटर को पुलिस ने वीरवार को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार आरोपी का नाम सज्जन उर्फ गोलू है, जो शार्प शूटर है। पुलिस के मुताबिक इसी ने ही विकास चौधरी को बिल्कुल नजदीक से गोली मारी थी। शुक्रवार को क्राइम ब्रांच डीएलएफ की टीम शार्प शूटर सज्जन को क्राइम ऑफ सीन पर लेकर पहुंची। रेवाड़ी में लंबे समय से लंबी सरकारी नौकरियों के लिए अब युवा सड़कों पर उतर रहे हैं। शुक्रवार को बड़ी संख्या में युवाओं ने रेवाड़ी शहर में प्रदर्शन करते हुए सीएम मनोहर लाल के नाम डीडीपीओ को ज्ञापन सौंपा। शहर में प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों युवाओं ने कहा कि 2018-19 में हरियाणा पुलिस में भर्ती निकली थी, उसके बाद कोरोना के चलते भर्ती प्रक्रिया प्रभावित हुई है। बाद में सारी प्रक्रिया पूरी भी की गई, लेकिन अभी तक चयनित हुए बच्चों को नियुक्ति नहीं मिली है। Video desk, Amar Ujala.com।
Download करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।